हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे यूट्राइन फाइबरोईट के बारे में मतलब के बच्चेदानी की गाट के बारे में यहाँ पर हम जालेंगे इसके सिम्टम्स मतलब के इसके लक्षड के बारे में इसके कौस मतलब के किस कारण से यह होता है और इसके टेस्ट के बारे मे और इसके treatment के बारे में चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो uterine fibroid मतलब के बच्चेदानी की guard तो इसके अंदर सबसे पहली बात ये non-cancerous guard होती है और ये बच्चेदानी मतलब के uterus की myometrium और fibroid tissue के combination से बनती है तो uterus की जो muscle वाली layer होती है जिसको मायोमेट्रियम बोलते हैं मायोमेट्रियम की proliferation से ये guard बन जाती है और female में manly ये guard है 25 से 40 साल की age में देखने को मिलती है नेक्स बात कर लेते हैं uterine fibroid के लक्षड के बारे में तो ऐसी महिला जिसके uterus में guard है उसमें क्या क्या लक्षड देखने को मिल सकते हैं तो ऐसी महिला के MC के दुरान या तो bleeding जादा होती है या bleeding जादा दिनों तक बनी रहती है नेक्स उसके pelvis region में उसके pelvis region में देखने को मिलता है और ऐसी महिला को बार बार पेशाब आता है और इसके पेरों में दर्द रहता है तो ये हुए uterine fibroid के कुछ नेक्स बात कर लेते हैं इसके कारड के बारे में मतलब कि इसके कौस के बारे में अगर female में estrogen label बढ़ जाता है तो estrogen label के बढ़ने के कारड फाइबरोईट देखने को मिल सकता है तो male देखिए फाइबरोईट के जो chance होते हैं वो 20 साल से 45 साल की age तक बने रहते हैं क्योंकि द उसके बाद estrogen का label देखिए घटने लगता है अब जैसे ही देखिए estrogen का label घटेगा तो फाइबरोईट होने के chances घट जाते हैं इसका next कारड हो सकता है obesity मतलब के मोटापा बढ़ना तो ऐसी महिला जिनमें मोटापा जादा होता है उन महिलाओं में फाइबरोईट होने के chances बन करती हैं तो ऐसी females में भी फाइबरोईट होने के chance बढ़ जाते हैं next बात कर लेते हैं इसके test के बारे में तो ultrasound test से इसको diagnose किया जा सकता है next बात कर लेते हैं इसके treatment के बारे में अगर देखिए बच्चेदानी में छोटी गाटे हैं तब तो इसको medicine से control किया जा सकता है अ और इन गाठों का जो size है वो बढ़ जाता है तो uterus में जो complication है वो बढ़ जाता है तो इस complicated case में hysterectomy करा सकते हैं बतलब के uterus को remove यहां से किया जा सकता है लेकिन अगर ये गाठें छोटी हैं तो इसको treatment से भी ठीक किया जा सकता है यहाँ पर दिखिए क्या क्या treatment चलता है यहाँ पर contrasetive pills का use किया जा सकता है और GnRH agonist medicine का use किया जा सकता है GnRH मतलब के gonadotropin releasing hormone जैसे के zoladex LA और other medicines जैसे के ulipristal acetate and laterozol तो देखिए अलग-अलग female में अलग-अलग complications होते हैं तो उन complications के base पर इसकी dose भी maintain करके patient को दी जाती है ओके, thank you